दैट मीन्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बनावट ऐसी है कि इसमें अगर कंडक्टिंग रिंग भी बोल दूं तो फ़र्क नहीं पड़ता, सोच के देखना आप। हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन आप में से किसी ने मुझे भेजा है और मैंने इसे उचित समझा कि इस चैनल पे लिया जा सके। देखते हैं इस क्वेश्चन को। What should be the minimum charge capital Q on a rigid ball of radius R so that it can pass through an elastic ring of radius small r, small r is less than capital R, having charge Q and stiffness K. थोड़ा सा इसको मैं और प्रॉपर लैंग्वेज में कर दूं, ये लैंग्वेज बिल्कुल वही है जो आपने मुझे लिख के भेजा है। इसको थोड़ा और प्रॉपर करने के लिए अच्छा होगा अगर हम यहाँ पे एक दो वर्ड और इंसर्ट कर दें। उसमें वर्ड ये होना चाहिए कि this this is sphere as well as ring, both are made of dielectric material. ये इंसुलेटिंग मटेरियल के बने हैं। तो जब इस स्फीयर को मान लो तुम रिंग के पास लेकर जाते हो तो ये दोनों एक दूसरे के चार्ज को डिस्टर्ब नहीं करते। ऐसा है, एक रिंग है और एक बॉल है, बॉल को तुम इससे पास करना चाहते हो, पर सिचुएशन ये है कि बॉल की रेडियस रिंग की रेडियस से बड़ी है, तो नॉर्मली तो ये पास नहीं होगा। आ, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि चार्ज की वैल्यू इस बॉल पे कितनी रखी जाए जिससे कि ये इस रिंग को क्रॉस कर जाए। यहाँ पे रिंग जो बना हुआ है वो एक इलास्टिक कॉर्ड के जैसा है जिसका फोर्स कांस्टेंट के गिवन है, ठीक है। तो दोनों ही डायइलेक्ट्रिक मटेरियल हैं, पास आने से ये चार्ज यहाँ डिस्टर्ब नहीं होता, ये चार्ज भी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, डिस्टर्ब नहीं होता, ये भी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ऐसा थोड़ा दो वर्ड और लिख देने से क्वेश्चन बहुत प्रॉपर हो जाता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो ज़रूरी चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो कुछ ऐसी है। एक ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं कि एक रिंग है, ठीक है, एक रिंग है, मान लो आ, किसी भी मटेरियल का बना हुआ हो, इस पे चार्ज जो है वो यूनिफॉर्मली स्प्रेड है, ठीक है। दैट मीन्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बनावट ऐसी है कि इसमें अगर कंडक्टिंग रिंग भी बोल दूं तो फ़र्क नहीं पड़ता, सोच के देखना आप। तो ये रिंग है जिसके ऊपर एक चार्ज स्मॉल क्यू है, यूनिफॉर्मली स्प्रेड, इसके सेंटर पे एक कैपिटल क्यू चार्ज रखने से, इसके सेंटर पे एक capital Q charge, point charge रखने से इस रिंग में एडिशनल कितना टेंशन आएगा, गौर किया जाए। इस चार्ज को हटा दूं मैं, इसको न रखूं तो भी ये चार्जेस एक दूसरे को रिपेल कर रहे थे, कुछ टेंशन हो सकता है रिंग में पहले से, ओके, उसको भूल जाओ। अब ये चार्ज इंसर्ट करने से, ये चार्ज यहां रखने से, अब फर्दर इस रिपल्शन की वजह से इस रिंग में कितना एक्स्ट्रा टेंशन जनरेट होगा, ये क्वेश्चन आपने अगर किया है तो पिछला वाला क्वेश्चन आपके लिए बेहद आसान है, नहीं किया है तो जल्दी से एक बार बताने की कोशिश करता हूं कि आप कैसे कर सकते हैं।
आ, इस रिंग के ऊपर हम एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं। इस ड्राइंग को साफ दिखाने के लिए मैंने बड़ा एलिमेंट बना दिया है पीले कलर का। ये रिंग का एक बहुत ही छोटा सा, ऐसा छोटा सा एक टुकड़ा है, ठीक है। इस टुकड़े को आ, नहीं चल रहा है, एक मिनट, जस्ट ए मिनट। इस टुकड़े का साइज डिफाइन करने के लिए आप ऐसा सोच लो कि ये यहाँ पे डेल्टा थीटा एंगल सबटेंड करता है, ठीक है, सेंटर के ऊपर। तो इसका रेडियस आर है, तो इसकी लेंथ जो है वो आर डेल्टा थीटा है, सिंपल। वो बहुत ही छोटा, बहुत छोटा सा एलिमेंट है पीले कलर का, ड्राइंग साफ बने इसलिए इतना बड़ा बनाया वो एलिमेंट, बिल्कुल एक पार्टिकल की तरह है एक तरह से। तो अब ये जो चार्ज है इस छोटे पीले चार्ज को रिपेल कर रहा है, कितना फोर्स इस पे एक्ट करे? तो आंसर है one by four pi epsilon zero ये चार्ज इंटू इस छोटे एलिमेंट पे चार्ज। अब छोटे एलिमेंट पे चार्ज कितना है, अगर हम लैम्डा को चार्ज पर यूनिट लेंथ मान लें यहाँ पे, तो lambda into this arc length and this arc length is r delta theta. ये क्या लिखा मैंने ब्रैकेट के अंदर, उस पीले कलर के एलिमेंट के ऊपर चार्ज, कैपिटल क्यू क्या है, यहाँ का चार्ज डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर, ठीक। इस चार्ज के आने से इस छोटे चार्ज को एक रिपल्शन फील हो रहा है and that repulsion is given by this force. अब नेचुरली अगर इस छोटे से एलिमेंट पे ये एक्स्ट्रा फोर्स आ जाए तो ये तो चल पड़ेगा, पर ये चलता तो नहीं, रिंग टूटती तो नहीं। क्यों नहीं टूटती भाई? क्योंकि ये जो इसका पड़ोसी एलिमेंट है, इस पीले एलिमेंट को दिमाग से हटा दीजिए, पीले एलिमेंट को दिमाग से हटा दीजिए, बाकी जो व्हाइट कलर में दिख रहा है ये व्हाइट एलिमेंट इसको यहाँ पे ऐसा खींच रहा है, यही टेंशन फोर्स है। यहाँ पे भी सिमेट्री की वजह से सेम टेंशन से खींचा जा रहा है इसको। इस टेंशन फोर्स के हम दो कंपोनेंट कर सकते हैं। ये, ये दोनों पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट बिल्कुल यहाँ पे एक छोटा सा एलिमेंट है, ये पास पास है बहुत, पर ये जो टेंशन है ये इस डायग्राम में एग्जैक्टली ऐसे हॉरिजॉन्टल नहीं है, कुछ इंक्लाइंड है। कितना इंक्लाइंड है आप देख सकते हो, बहुत आसान है समझना। ये angle delta theta by two, तो ये डेल्टा थीटा बाई टू हो जाएगा। तो टेंशन का ये जो कंपोनेंट आएगा इधर T sine delta theta by two, और इस टेंशन का भी T sine delta theta by two, ये दोनों T sine delta theta by two वो फोर्स है इस पीले एलिमेंट पे जो इस रिपल्शन को बैलेंस कर रहा है। यही तो हो रहा है। तो जैसे ही यहाँ चार्ज रखा रिपल्शन, और यहाँ टेंशन जो है किनारों पे हर जगह पूरे रिंग में टेंशन बढ़ गया, टेंशन का एक कंपोनेंट है इनवर्ड जो उस आउटवर्ड फोर्स को बैलेंस कर रहा है। तो मैं ये जो रिपल्शन फोर्स है इसको इक्वल टू लिख सकता हूँ, ये जो टेंशन का इनवर्ड फोर्स है मतलब T sine delta theta by two multiplied by two, क्योंकि दोनों एंड पे हो गया। अभी बहुत छोटा एलिमेंट है तो डेल्टा थीटा बहुत छोटा एंगल है, इसलिए साइन थीटा को थीटा लिखा जा सकता है। तो आप sine of delta theta by two को डेल्टा थीटा बाई टू लिख दीजिए, ये टू और टू कैंसिल हो गया। इसके बाद ये डेल्टा थीटा भी यहाँ से कैंसिल हो गया, ठीक है। तो आपको बेसिकली इस रिंग में जो टेंशन, एडिशनल टेंशन पैदा हुआ वो यहाँ से मिल गया। This is equal to one by four pi epsilon naught Q lambda by R. एक बार देख लीजिएगा, शायद मैंने सही लिखा है। So this is the additional tension that is produced. और लैम्डा की जो वैल्यू है it can be written as total charge on the ring divided by two pi R. तो ये आप वहाँ सब्सटीट्यूट चाहें तो कर लीजिए। तो इस तरीके से आपको टेंशन मिल गया। अब आप अगर इस बात को समझते हो तो ये क्वेश्चन आपके लिए मुश्किल नहीं रहा। आप में से बहुत सारे लोग अभी पॉज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व खुद से कर पाएँगे, ऐसा मेरा मानना है। अगर पॉज करना चाहते हैं तो कर लीजिए। वो जो स्फेरिकल चार्ज है वो सारे आउटसाइड इंटरेक्शन के लिए एक पॉइंट चार्ज की तरह ही तो बिहेव करता है। तो अभी मैं सिंपल ऐसा डायग्राम यहाँ पे बना रहा हूँ कि आ, ये हमारा रिंग है और इसके अंदर से स्फीयर ऐसे पास कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके अंदर से स्फीयर पास हो जाएगा अगर रिंग का रेडियस भी कैपिटल आर हो जाए। जो गिवन रिंग है उसका रेडियस स्मॉल आर है, पर हम स्फीयर को पास लेके आते हैं तो चार्जेस के रिपल्शन की वजह से रिंग पे जो चार्ज है उस पर फोर्स लगता है, और बिकॉज ये रिंग एक इलास्टिक कॉर्ड की बनी है तो वो स्ट्रेच होने लगती है, फैलने लगती है। तो जिस वक्त स्फीयर जो है वो बिल्कुल इसके अंदर आ गया, हाँ? ये स्फीयर के चार्ज को मैं एक पॉइंट चार्ज ही मान लूँ यहाँ पे रखा हुआ, क्योंकि स्फीयर अपने बाहर में वही इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेगा जो कि एक पॉइंट चार्ज क्रिएट करेगा। सिचुएशन ऐसी है भाई, मैं बहुत बढ़िया ड्राइंग नहीं बना पा रहा हूँ। ये स्फीयर है और ये जो है रिंग है ऐसे, तो स्फीयर उसके अंदर से ऐसे बाहर निकल रहा है। तो स्फीयर आप ऐसा सोचो कि इस डायग्राम में ऐसे अंदर जा रहा है, ठीक है। तो स्फीयर जो फील्ड बनाएगा ये रिंग चार्ज को रिपेल करने के लिए, वो तो बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि एक पॉइंट चार्ज। तो पॉइंट चार्ज रख दिया सेंटर पे, वही स्फीयर है समझ लो। तो जैसा अभी आपने क्वेश्चन में पढ़ा, जैसा अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि रिंग पे चार्ज क्यू है और स्फीयर या उसके सेंटर पे रखे पॉइंट पे एक चार्ज क्यू है, कैपिटल क्यू है, तो जो एडिशनल टेंशन इस रिंग में जनरेट होगा उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये टेंशन की वैल्यू आ गई, ठीक। अब क्वेश्चन कह रहा है कि वो एक इलास्टिक कॉर्ड का बना है, तो अगर उसमें इतना टेंशन आएगा तो एक्सटेंशन होगा। एक्सटेंशन कितना होगा? Stiffness K into X, X is the increase in length, change in length. This will be equal to this tension.
आई होप कि आप समझ रहे हैं। और चेंज इन लेंथ कितना दिया हुआ है? It is 2 pi capital R minus small r. Ring की ओरिजिनल रेडियस स्मॉल आर थी, स्फीयर आने से कैपिटल आर हो गया। तो ओवरऑल जो कॉर्ड है, इलास्टिक कॉर्ड, उसकी लेंथ में ये चेंज है, this x, so stiffness constant into x, this is equal to this tension. बस हो गया। इसको लिख के आप कैपिटल क्यू की वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए। तो यही है आपके क्वेश्चन का सोल्यूशन। आई होप कि आप सभी को ये वीडियो और ये डिस्कशन पसंद आया। अगर आया तो लाइक करना मत भूलिए, कुछ दोस्तों के साथ शेयर कीजिए भाई, आप लोग बिल्कुल शेयर नहीं कर रहे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और क्वेश्चन के साथ।